आज के इस वीडियो में हम फिर से एक बार column के maintenance procedure के बारे में थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपने पहले कभी भी column का maintenance नहीं किया है तो ये वीडियो पूरा देखने के बाद आप पूरे तरीके से maintenance procedure के बारे में समझ पाएंगे। हो सकता है कि कुछ चीजें आपको क्लियर ना हो तो घबराने की कोई बात नहीं है। जब कभी आपको काम करने का मौका मिलेगा तब I am damn sure कि वो कंफ्यूजन भी आपका क्लियर हो जाएगा। यहाँ से आपको interview प्रिपरेशन करने में मदद हंड्रेड परसेंट मिलेगी। बस procedure को समझने की कोशिश कीजिएगा। क्या होता है कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि जब तक हम देखते नहीं हैं, विजुअलाइज नहीं करते, तब तक क्लियर नहीं हो पाती हैं। तो इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अच्छा, एक चीज मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे मेरे भाई लोग हैं जो एक्सपीरियंस वाले हैं, वो भी वीडियो देखते हैं, तो आप भी एक बार वीडियो को देखने के बाद क्रॉस वेरीफाई जरूर करना, और अगर कुछ स्टेप्स मैं मिस करता हूं तो उसे अपडेट जरूर करना। मैं कोशिश करूंगा फर्दर जब भी मौका मिलेगा तो ऐड करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, कभी भी किसी भी इक्विपमेंट का maintenance करना हो, चाहे वो column हो, चाहे फिन फैन हो, चाहे हीट एक्सचेंजर हो, कोई भी इक्विपमेंट हो, स्टैटिक इक्विपमेंट, तो सबसे पहले हमें उस इक्विपमेंट को आइसोलेट करना होता है। यानी उस इक्विपमेंट के अंदर जाने वाले जितने भी रास्ते हैं उसे बंद करना होता है, और इन रास्तों को बंद करने के प्रोसेस को ही हम Blinding कहते हैं, और कुछ लोग इसे Spading के नाम से भी जानते हैं। तो जब भी column का काम करना हो तो सबसे पहले जो भी प्रिपरेशंस वगैरह करना होता है उसे कर लेना चाहिए। जैसे कि ब्लाइंड लिस्ट के हिसाब से सारा ब्लाइंड अरेंज करना, स्टीमिंग, वेंटिंग या फिर ड्रेनिंग वगैरह के लिए होस अरेंज करना, 230 वोल्ट या फिर 24 volt as per your work, lighting का अरेंजमेंट करना, इडुक्टर या फिर एग्जॉस्ट फैन का अरेंजमेंट करना। अगर आपके पास और टाइम बचता है तो जहां जहां ब्लाइंड करना है उस फ्लैंज के बोल्ट का राउजिंग कर सकते हैं, यानी सर्विसिंग भी कर सकते हैं। सर्विसिंग यानी कि बारी बारी एक एक नट बोल्ट को खोल करके अगेन उसे मोलीकोट वगैरह लगाकर टाइट कर दें, ताकि जब भी आपको Blinding करना हो तब आपका काम आसानी से हो जाए और आपका टाइम ज्यादा वेस्ट ना हो। अगर इतना सब कुछ प्रिपरेशंस रेडी है तब आप Blinding शुरू कर सकते हैं। ब्लाइंड लिस्ट के आधार पर Blinding करते समय एक चीज का ध्यान रहे कि फाइनल Blinding करने से पहले हमें वेज ओपनिंग देना होता है, यानी ब्लाइंड और नोजल के बीच में थोड़ा सा गैप रखते हैं ताकि जब भी स्टीमिंग वगैरह करते हैं तो स्टीम के साथ जो भी हार्मफुल गैसेस होती हैं वो आसानी से बाहर निकल जाए। जैसे ही हमारा स्टीमिंग कंप्लीट होता है then हम फाइनल Blinding column का कर देते हैं। इतना सब कुछ करने के बाद हमारा सबसे पहला और इम्पोर्टेंट काम कंप्लीट होता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट टारगेट जो होता है वो मैनवे ओपनिंग का होता है, यानी column के जितने भी मैनवे हैं इंक्लूडिंग अ स्कर्ट मैनवे, सबको ओपन करना होता है। और एक चीज ध्यान रखना होता है कि जितना भी नट बोल्ट आप खोलते हैं उसे रखने के लिए प्रॉपर ट्रे या फिर कोई बिन यानी कि डब्बा वगैरह अरेंज कर सकते हैं, ताकि आपका जो भी नट बोल्ट है वो एक जगह सुरक्षित रहे। और सबको वायर ब्रश से क्लीन करने के बाद मोलीकोट, जो कि एक एंटी सीजिंग कंपाउंड होता है, उसे लगाकर रख सकते हैं। मैनवे ओपनिंग के बाद जो step होता है वो होता है एंट्री का। लेकिन column में एंट्री करने से पहले column के मैनवे में एग्जॉस्ट फैन और लाइटिंग का अरेंजमेंट होना चाहिए। उसके बाद कंफाइंड स्पेस का परमिट होना चाहिए। देन गैस टेस्ट बहुत ही जरूरी है, जिससे पता चलता है कि ऑक्सीजन का लेवल कितना है, परसेंटेज कितना है, हाइड्रोकार्बन कितना है, इसके अलावा कोई पैराफोरिक मटेरियल तो नहीं है। और एक स्टैंड by पर्सन वहां पे हमेशा मैनवे के पास होना चाहिए जो अंदर जाने आने वाले आदमी का लॉग शीट में नाम एंट्री करे और अंदर प्रॉपर कम्युनिकेशन बनाए रखे। अगर इतना सब कुछ प्रिपरेशंस रेडी है तब हम column के अंदर एंट्री कर सकते हैं। एक चीज ध्यान दीजिएगा कि अगर column के अंदर टेम्परेचर ज्यादा हो तो एसी वगैरह का अरेंजमेंट करना चाहिए और जो भी लाइटिंग है वो 24 वोल्ट एलईडी या फिर फ्लेम प्रूफ हैंड लैम्प का इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे ही आपको एंट्री का परमिट मिलता है तो अगर ट्रे column है तो सबसे पहले जितने भी ट्रे के मैनवे हैं सबको ओपन करना होता है, नहीं तो आपके पास जो भी वर्क स्कोप होता है उसके हिसाब से उसमें जो लिखा होता है आप अपना काम कर सकते हैं। ट्रे का मैनवे ओपन करने के बाद एक बार हम इंस्पेक्शन टीम को प्री इंस्पेक्शन के लिए ऑफर करते हैं ताकि वो एक बार जाएं और चेक करें कि क्या क्या आपको क्लीन करना है। वो पूरा पॉइंट नोट डाउन करते हैं, कोई ट्रे वगैरह खराब तो नहीं है, बेंड वगैरह तो नहीं है, इस तरीके की चीजें वो सब कुछ पॉइंट मार्क करते हैं, नोट डाउन करते हैं। प्री इंस्पेक्शन जैसे ही खत्म होता है उसके बाद हम शुरू कर सकते हैं अपना काम करना। तो सबसे पहले जो आपको इंटरनल्स को अगर रिमूव करने का परमिशन है तो आप सारे इंटरनल्स जैसे कि tray components, demister pad, structure packing, random packing, distributor, steam coils या फिर कोई भी स्ट्रक्चर जो कि इंटरनल्स को सपोर्ट करने के लिए यूज किया गया हो उसे आप रिमूव कर सकते हैं। एक बात ध्यान देना है कि आप जो भी इंटरनल रिमूव करते हैं उसे परमानेंट मार्कर से एक बार मार्क जरूर कीजिएगा अपनी सुविधा के लिए, ताकि जब भी आपको दोबारा इंटरनल्स को रिफिक्स करना हो यानी लगाना हो तो सारे पार्ट्स आसानी से लग जाएं, ऐसा ना हो कि कहीं का पार्ट्स कहीं लग रहा हो। तो इससे बचने के लिए आपको एक बार मार्किंग जरूर कर लेना चाहिए। अगर इंटरनल से पैकिंग वगैरह निकाल रहे हो तो उसी प्रकार से उस पैकिंग्स को मॉकअप करके रखना होता है जैसा कि अंदर लगा हुआ है, ताकि आप लगाते टाइम कंफ्यूज ना हो। अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर निकाल रहे हो तो निकालने के बाद अच्छे से क्लीन कर लें और ये भी चेक कर लें कि कहीं से ब्लॉकेज वगैरह तो नहीं है उसके अंदर। अगर डेमिस्टर पैड वगैरह निकाल रहे हैं तो कंफर्म कर लें कि इसे रिप्लेस करना है या रीयूज करना है। अगर रीयूज करना हो तो उसे स्टीम से और वाटर से अच्छे से क्लीन करना होता है। जो भी इंटरनल्स होते हैं उसे रिपेयर करना है या फिर रिप्लेस करना है, ये इंस्पेक्शन के बाद क्लियर करके बताते हैं, तो उसके हिसाब से हमें काम करना होता है। इंटरनल्स के रिमूव करने के बाद हमारा नेक्स्ट step होता है column के अंदर और जरूरत हो तो बाहर भी स्कैफोल्डिंग का इरेक्शन करना ताकि जो भी इंस्पेक्शन procedure है उसे कंप्लीट किया जा सके। अगर स्कैफोल्डिंग रेडी है देन फाइनली आप क्लीनिंग यानी कि column के जो भी इंटरनल सरफेस है उसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं, क्लीनिंग का प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। क्लीनिंग में आप क्या कर सकते हैं कि जो भी स्केल्स वगैरह जमा है, जो रस्ट है या फिर कोक वगैरह है, जो भी जमा है इंटरनल सरफेस पे, उसको अच्छे से क्लीन करना होता है। उसके लिए आप स्क्रैपर और वायर ब्रश वगैरह का यूज कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जो भी शेल का वेल्ड सीम्स होता है या फिर टीएसआर का जो वेल्डिंग जॉइंट होता है, कहने का मतलब शेल के अंदर जितने भी वेल्डिंग जॉइंट्स होते हैं सबको अच्छे से बफिंग मशीन के द्वारा क्लीन करना होता है। जब इंटरनल में पूरा क्लीनिंग कंप्लीट हो जाता है तब हम इंस्पेक्शन को ऑफर करते हैं। वो जो भी procedure होता है जैसे कि एमपीआई या डीपीटी या फिर थिकनेस के लिए यूटीजी वगैरह, सब कुछ करके रिपोर्ट तैयार करते हैं। इंस्पेक्शन का जैसे ही क्लियरेंस मिलता है तो क्लियरेंस मिलने के बाद जो भी इंटरनल्स हमने निकाला था उसे अच्छे से क्लीन या फिर रिप्लेसमेंट के बाद ठीक से रिफिक्स करना होता है। इसके अलावा जो भी सील पैन या फिर चिमनी ट्रे वगैरह होता है उसका लीक टेस्ट भी किया जाता है। देन जो भी नोजल्स वगैरह होते हैं उसको भी चेक किया जाता है कि कोई नोजल चोक वगैरह तो नहीं है, कोई किसी भी प्रकार का ब्लॉकेज तो नहीं है। देन फाइनल बॉक्सअप हम इक्विपमेंट का शुरू कर सकते हैं। जब भी हम ट्रे मैनवे का बॉक्सअप करेंगे तो हमेशा ध्यान रहे कि डाउन से टॉप की ओर मैनवे बॉक्सअप हमेशा करते हैं। देन फाइनली हम शेल यानी कि column मैनवे का बॉक्सअप करते हैं। column मैनवे का बॉक्सअप करते टाइम वहां पर ऑपरेटर या फिर maintenance का कोई स्टैंड by पर्सन होना चाहिए जो कि फाइनली gasket वगैरह को वेरीफाई करे, उसका रेटिंग चेक कर ले। उसके बाद जो भी हमने ब्लाइंड किया था जितने भी नोजल्स का, सबको डी ब्लाइंड कर दिया जाता है। तो यही था एक प्रकार से पूरा column का procedure, जो कि एक शॉर्ट, मैंने कोशिश किया है कि जितना शॉर्ट हो सके उतने शॉर्ट में आपको कंप्लीट करके बता दूं ताकि एक ओवरव्यू आपको मिल जाए। मैं ये नहीं कहता हंड्रेड परसेंट कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद आप पूरा column का maintenance कर ही लोगे। उसके लिए जब तक आप साइट पे नहीं जाएंगे, जब तक आप विजुअली काम नहीं करेंगे, तब तक हर कुछ समझ पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आप interview वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको थोड़ा बहुत ओवरव्यू मिलेगा और interview में कहीं ना कहीं इन्हीं सारे पॉइंट्स को घुमा करके पूछ लिया जाता है। अब देखिए, कुछ कुछ पॉइंट्स मैं आपको नोट डाउन करा देता हूँ, यहाँ पे नोट डाउन कर लो कि आप क्या कह, क्या पूछा जा सकता है। हो सकता है इंटरव्यूअर आपसे पूछ दे कि कन्फाइंड स्पेस में ऑक्सीजन का लेवल कितना होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि ट्वेंटी पॉइंट नाइन परसेंटेज होता है ऑक्सीजन का। वो ये भी पूछ सकता है कि लाइटिंग कौन सा हम यूज करते हैं कन्फाइंड स्पेस के अंदर, तो आपको पता होना चाहिए कि चौबीस वोल्ट का लाइटिंग का अरेंजमेंट होना चाहिए, चौबीस वोल्ट हम यूज करते हैं। इसके अलावा ये पूछ सकता है कि ट्रे का जो मैनवे है वो किधर से खोलते हैं, ऊपर से नीचे खोलते हैं या नीचे से ऊपर को खोलते हैं। तो आपको हमेशा ये चीज का ध्यान होना चाहिए कि ट्रे का मैनवे जब भी हमें ओपन करना होता है हम टॉप से ओपन करते हुए बॉटम की ओर जाते हैं, और जब भी बॉक्स अप करना होता है वो बॉटम से लेकर के हम टॉप की ओर जाते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं। और कई लोग ये भी पूछ देते हैं कि भाई कितना मैन पावर लगेगा आपको column का काम करने में। तो देखिए ये डिपेंड करता है कि column का डाया क्या है, column का साइज क्या है, उस हिसाब से भी हम लोग मैन पावर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है कि इतना आदमी ही लगेगा, वो डिपेंड करता है काम के हिसाब से। तो इसका मैं कोई परफेक्ट आंसर तो नहीं दे पाऊंगा, बट हाँ इतना कह सकते हैं कि देखिए जब भी column का काम होता है तो आपको दो आदमी कम से कम column के अंदर चाहिए होते हैं, दो आदमी कम से कम column के बाहर होने चाहिए, एक अटेंडेंट आपका होना चाहिए, मतलब मिनिमम पांच आदमी का टीम तो होना ही चाहिए एक column के लिए। बाकी जरूरत के हिसाब से हम और भी आदमी को यूज कर सकते हैं। तो ये सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जो कि Distillation column से related questions पूछे जाते हैं। अगर आपने कभी interview दिया है, अगर आपसे कुछ और भी सवाल पूछा गया हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उसको फिर से थोड़ा सा क्लेरिफाई करने की। तो मुझे उम्मीद है कि ये सारी चीजें आपको क्लियर हुई होंगी आज के इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए, बाकी अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर आए हैं तो आपको बता दूं कि हम oil and gas से related इसी प्रकार के वीडियोज लाते रहते हैं और भी, तो एक बार आप पूरा चैनल को विजिट करिए, एक बार अच्छे से देखिए। अगर आपके लायक इसमें और भी बहुत सारी चीजें हैं, अगर पसंद आती हैं तभी चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फिर जल्दी मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।